हेलो दोस्तों, welcome to Veenaaz kitchen. आज हम बनाएंगे कोलकाता की फेमस Club kachori, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। तो बारिश के मौसम में आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए देखते हैं इसे हम कैसे बनाते हैं। सबसे पहले Club kachori बनाने के लिए हम उड़द दाल का एक पेस्ट तैयार करेंगे। तो एक चौथाई कप भीगी हुई उड़द की दाल में एक हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा डालकर इसे हम अच्छी तरीके से बिना पानी डाले हुए पीस लेंगे। तो इस तरीके से पेस्ट तैयार कर लिया है हमने। अब हम एक पैन गरम करेंगे और इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल और साथ ही इसमें डालेंगे चुटकी भर हींग। इसके साथ ही उड़द दाल का पेस्ट हम इसमें डालेंगे और अच्छी तरीके से अब हमें इसे तब तक पकाना है जब तक उड़द दाल की कच्ची स्मेल नहीं चली जाती है और अच्छी तरीके से इसमें से एक बहुत ही अच्छी खुशबू नहीं आने लगती है। तो छः से सात मिनट में इस तरीके से एक पेस्ट तैयार हो गया है। इसे हम अलग कटोरी में निकाल लेंगे। तो अब हम कचौरी का आटा तैयार करते हैं, जो कि मैदे से बनाया जाता है, लेकिन मैं यहाँ पर गेहूं के आटे का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो डेढ़ कप मैंने यहाँ गेहूँ का आटा लिया है, आप चाहे तो मैदा ले सकते हैं। इसके साथ ही आधा कप मैंने यहाँ पे लिया है सूजी। इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच अजवाइन और दो बड़े चम्मच डालेंगे इसमें तेल। इसे अच्छी तरीके से पहले मिक्स कर लेंगे ताकि मोयन आटे के साथ बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। और इसके बाद हमें हल्का हल्का पानी डालते हुए अच्छी तरीके से आटे को गूँथ लेना है। आटा बहुत ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए। जिस तरीके से हम नमक पारे के लिए आटा लगाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से हमें Club kachori का भी आटा तैयार करना है। आटा हमने अच्छी तरीके से एकदम सॉफ्ट तैयार कर लिया है। ऊपर से थोड़ा सा तेल डालकर इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इस आटे को हमें कम से कम पंद्रह मिनट रेस्ट करने के लिए छोड़ना है, क्योंकि हमने इसमें सूजी मिक्स किया है। इसे ढककर हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। अब कचौरी के साथ खाने के लिए हम तब तक aloo ki sabji तैयार कर लेते हैं। तो कढ़ाई में दो बड़े चम्मच सरसों के तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे। आधा चम्मच इसमें डालेंगे राई, आधा चम्मच जीरा, तेज पत्ता और आधा चम्मच हम इसमें कुटा हुआ खड़ा धनिया डालेंगे। साथ में डालेंगे दो खड़ी लाल मिर्च और हींग। इसे अच्छे से हम भून लेंगे और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें एक चम्मच अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे और इसे भी भून लेंगे। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर अच्छी तरीके से तेल छोड़ने तक के मसालों को पका लेंगे और जैसे ही मसाले तेल बाहर कर देंगे, इसके साथ हम इसमें एक बारीक कट किया हुआ टमाटर डालेंगे और टमाटर को भी अच्छी तरीके से मैश करते हुए हम पका लेंगे।
अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। तो ये देखिए टमाटर एकदम सॉफ्ट हो गए हैं और अच्छी तरीके से एक पेस्ट तैयार हो गया है मसालों का। अब हम इसमें चार उबले हुए आलू मैश करके डालेंगे। आलू को इस तरीके से मैश करके डालने से बहुत ही अच्छी ग्रेवी तैयार होती है और खाने में भी बहुत ज़्यादा स्वाद आता है। अब हम इसमें डेढ़ कप पानी डालेंगे और अच्छी तरीके से अब हम इसे पाँच मिनट के लिए ढककर पकने देंगे। पाँच मिनट के बाद हम ढक्कन हटाकर देख लेते हैं, सब्ज़ी एकदम तैयार है। आधा चम्मच इसमें अमचूर का पाउडर डालेंगे और अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे। ग्रेवी आप अपनी इच्छा के अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं। अब ऊपर से इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे एक अलग बर्तन में हम निकाल लेंगे। ऊपर से अब हम इसमें एक छोटा सा तड़का लगाएँगे। इसके लिए हम एक चम्मच तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे। इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और कसूरी मेथी डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे और तड़के को हम सब्जी के ऊपर डालेंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो कचौरी के साथ खाने के लिए aloo ki sabji हो गई है एकदम तैयार। तो अब हम कचौरी भी तैयार कर लेते हैं। तो आटे को पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखा था हमने। इसे एक बार अच्छी तरीके से फिर से गूंद लेते हैं। तो ये देखिए कितना सॉफ्ट आटा हमारा तैयार हो गया है। तो अब हम इस आटे से एक बराबर लोई तैयार करेंगे। जो क्लब कचौरी होती है वो पूड़ी से आकार में थोड़ी सी छोटी होती है और थोड़ी सी मोटी होती है। तो इस तरीके से हम एक बराबर लोइयाँ कट कर लेंगे और इसे अच्छी तरीके से हम बिल्कुल गोल बनाकर हल्का सा प्रेस कर लेंगे। सारी लोइयों को हम इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। अब हम लोई को हल्के से बीच से प्रेस करते हुए इस तरीके से बीच में से गहरा करेंगे और उड़द दाल का जो पेस्ट बनाया था, बिल्कुल छोटा सा लोई लेकर हम इसके बीच में इस तरीके से डालेंगे। इसे ऊपर से अच्छी तरीके से हमें पैक कर लेना है ताकि दाल बाहर ना निकले और फिर से इसे गोल कर लेना है और अच्छी तरीके से दबाते हुए प्रेस कर देंगे। अब हम इसी तरीके से सारी लोइयों को अंदर से उड़द दाल से फिल कर लेंगे। इसे हल्का सा प्रेस करते हुए हम इस तरीके से बेल लेंगे। तो ये देखिए, इसकी मोटाई इस तरीके से रहनी चाहिए और बहुत ज़्यादा साइज़ में ये बड़ी नहीं होनी चाहिए। इसी तरीके से हम सारी क्लब कचौरी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो अब बारी है कचौरियों को तलने की। तो हमें तेल को अच्छी तरीके से पहले गर्म कर लेना है और इसके बाद एक एक करके हम कचौरी को इसमें डालेंगे और डीप फ्राई करेंगे। जैसे ही कचौरी को डालेंगे ये तुरंत फूल कर ऊपर आ जाएगी, इसलिए तेल का अच्छा गर्म होना बहुत ही ज़रूरी है। तो कचौरी में बहुत ही अच्छा गोल्डन कलर आ गया है। कचौरियाँ बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। दोनों तरफ से अच्छी तरीके से ये सीख चुकी है। तो इसी तरीके से आप भी क्लब कचौरी बनाकर तैयार कीजिए, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। कचौरी के ऊपर डालेंगे aloo ki sabji और ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा भुजिया सेव। इसे गर्मा गर्म इसी तरीके से एंजॉय कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को Like share करें। चैनल पर नए हैं तो subscribe करना ना भूलें। ऐसी और रेसिपी के लिए बने रहिए Veenaaz Kitchen के साथ। धन्यवाद।